आपसे चर्चा करने के लिए तयार ही हैं तीन डिसंबर को कुरूशी मंत्री जी ने आपको निमंत्रन पत्र भेजा है चर्चा के लिए और भारत सरकार आपकी हर समस्या और आपकी हर मांग पर विचार विमर्स करने के लिए तयार हैं दूसरा अभी अलग-अलग जगा पे निशनल हाईवे पर, स्टेट हाईवे पर, किसान भाई अपने ट्रेक्टर और ट्रॉली के साथ इतनी ठंड में खुले में बेठे हुए हैं इस सब को मैं अपिल करना चाहता हूँ, कि दिल्ली पुलीस आपको एक बड़े मैदान के अंदर सीफ्ट होने के लिए, सीफ्ट करने के लिए तयार है, आप कुरूपिया वहाँ पर जाएए, वहाँ पुलीस परमिसन भी आपको कारेक्रम करने की दी जाएगी, आप वहाँ प कहेगी, तो आप लोग रोड की जगे, अगर वो निश्चित किये हुए स्थान पर जाकर, अपना धर्णा प्रदसन सांटी पुनवर्क तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से करते हैं, तो मुझे लगता है, कि इससे किसानों की भी परेशानी कम होगी, और आवाजा ही करें, आम जन्ता की भी परेशानी कम होगी, और अगर किसान विन्यन चाहते हैं, कि भारत सरकार जल्द बात करें, तीन तारिक के पहले इन से बात करें, तो मेरा आप सभी को ए आस्वासन है, कि जैसे ही आप लोग इसमें सिप्ट हो जाते हैं, एक स्ट्रक्चर जगे पे अपने किसान दोलन को सीप्ट करते हैं, और वहाँ पर आप अच्छी तरीके से सेट हो जाते हैं, दूसरे ही दिन भारत सरकार आपके साथ आपकी समस्या और मांगों के लिए बातचीत करने के लिए तयार है, अता किसान यूनियन के सभी नेताओं को, मैं एक कहना चाहता हूं, कि आप सारे किसान भाईयों को लेकर जो स्थान दिल्ली पुलिस ने तय किया है, वहीं पर आजाईए, पुलिस परमिसन के साथ सान्ती पूर्वक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से आपका अंदोलन चालू रखे, और सीग्र भारत सरकार आपसे बातचीत करने के लिए तयार है, बातचीत को भी आगे बढ़ाई है, इसमें किसानों की भी सुविधा ज्यादा रहेगी, और रोड पर आने जाने वाले नागरिकों की भी सुविधा ज्यादा रहेगी, ये बात के लिए मैं किसान भाईयों को फिर से एक बार आस्वस्त करना चाहता हूं, कि आपके ग्री मंतरी की बड़ी अपील उन किसानों से जो लगातार अपनी मांगों को लेकर आंदूलन कर रहे हैं, उन्होंने काए कि पुलिस सुरक्षा में तै जगे पर